Hi friends, welcome to my channel. आज हम Rice Bag का यूज़ करने वाले हैं। आपके पास Rice Bag, atta bag जो भी अवेलेबल हो आप उसका यूज़ कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मेरे पास ना पुरानी स्वेटर पड़ी हुई थी, तो पुरानी स्वेटर में से ना मैंने ये ऊन निकाल ली है। आपके पास पुरानी ऊन हो या फिर आप न्यू ऊन भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम जो हमारा जो Rice Bag है ना उसको इस तरह से रख लेंगे और इसमें से हमें थिक लेयर कट करनी है। तो इस तरह से Rice Bag को रखेंगे और जो है थोड़ी सी थिक लेयर हमें कट कर लेनी है। तो फ्रेंड्स, हमने जो ये लेयर कट की है इसी के बराबर हमें सारी लेयर्स को कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, थ्री इंच विड्थ की हमने सारी लेयर कट कर ली है। सारी लेयर हमें एक ही बराबर की कट करनी है। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें एक लेयर लेनी है। इस तरह से इसको हम फोल्ड कर लेंगे। लेयर को हम अंदर की साइड फोल्ड करेंगे इस तरह से, और सुई और धागे की मदद से इसमें हम स्टिच लगाएंगे। तो इस तरह से हम इसमें स्टिच लगाएंगे। अब धागे को हमारी जो लेयर है उस पर हम इस तरह से लपेट लेंगे और अंदर की साइड जो लेयर को फोल्ड करते जाएंगे और इसमें स्टिच लगाते जाएंगे। तो हमारी जो लेयर है उसको हम अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और सुई और धागे की मदद से इसमें हम, अ, स्टिच लगाएंगे। इस तरह से राउंड राउंड जो हमारी लेयर है उसको हम घुमाते जाएंगे और धागे को लपेटेंगे और इसमें इस तरह से हमें स्टिच लगा लेनी है।
तो फ्रेंड्स, हमारी जो लेयर है उसको हम इस तरह से अंदर की साइड जो है गोल गोल घुमाते हुए इसमें जो है सुई और धागे की मदद से बस स्टिच लगाते जाना है और प्रॉपर इसको हम बना के रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा जो नीचे का तला होता है वो हमने बना के तैयार कर लिया है। अभी हमें इसमें लेयर चढ़ानी है, तो सबसे पहले हम फर्स्ट लेयर इसमें चढ़ाएंगे। तो फ्रेंड्स, फिनिशिंग तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से इसमें फिनिशिंग आ रही है। अभी हमें इसमें फर्स्ट लेयर चढ़ानी है, तो फर्स्ट लेयर हमने इसमें चढ़ा ली है। अभी हम इसमें सेकंड लेयर चढ़ाएंगे। इसी तरह से हमें जो है लेयर को अंदर की साइड फोल्ड करते जाना है, इस तरह से घुमाएंगे और सुई और धागे की मदद से इसमें स्टिच हम लगाते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, हमने जो इसमें थ्री लेयर चढ़ा ली है, अभी हमें इसमें फोर्थ लेयर चढ़ानी है। तो सिंपली हमें इसी तरह से इसमें स्टिच लगाते जाना है और फोर्थ लेयर हमारी हम कंप्लीट कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, हमारी जो लेयर है उसको हमने कट कर दिया है और जो हमने कट की है जो लेयर उस पर भी हम स्टिच लगा के इसको रेडी कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी जो बास्केट है वो बन के रेडी है। फाइनल लुक आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग इसमें आई है। और फ्रेंड्स, एक Rice Bag से हमने कितनी प्यारी सी चीज घर में क्रिएट कर ली है। तो फ्रेंड्स, मैंने छोटे साइज की बास्केट बनाई है। अगर आपको बड़े साइज की बास्केट चाहिए तो फिर आप इसकी लेंथ एंड विड्थ दोनों ही बढ़ा दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप बिग साइज बास्केट भी घर में आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो कमेंट्स करके जरूर बताइएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। और इसी तरह की वेस्ट मटेरियल पे वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे वीडियोस के न्यू नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे इसी तरह की वेस्ट मटेरियल को लेके वीडियोस में। Thanks for watching, enjoy this video, bye bye friends.